एक्सल में grade हम कैसे निकालते हैं यहाँ पर हमारे पास कुछ students के marks है और उनकी percentage है अब हम चाहें तो grade किसी particular subject के लिए निकाल सकते हैं या total marks की percentage निकाल कर उसके उपर हम grade को calculate कर सकते हैं अभी grade निकालने के लिए हमारे पास criteria है जिस भी student की percentage 100 से 90 के बीच है उसको A देंगे 89 से 80 के बीच में है तो B 79 से 70 के बीच में है तो C 69 से 40 के बीच में है तो D ऐसे ही अगर percentage 40 से कम है तो उसको हम F देंगे grade निकालने के लिए हम if का formula use करेंगे formula हम लगाएंगे equal if bracket जिस भी cell के अंदर marks है या percentage है उसको हम select करेंगे अभी हम grade percentage के साब से निकाल रहे है परसंटेज हमारी इस वाले cell के अंदर है तो अगर percentage 90 से ज़्यादा है या 90 के बराबर है तो यहाँ पर हमारा आजाए A कोमा लगा के quotation के अंदर हम लिखेंगे A कोमा लगाएंगे वापस से लिखेंगे if bracket अब अगर हमारी percentage 80 से ज़्यादा है या 80 है तो हमारा आजाए B वापस से कॉमा लगाएंगे लिखेंगे if अगर percentage हमारी 70 से ज़्यादा है या 70 है तो हमारा आजाए C वापस से कॉमा लगाएंगे लिखेंगे if अगर percentage हमारी 40 से ज़्यादा है या 40 है तो हमारा आजाए D अब यहाँ पर हमारा last criteria बचा जिस भी student की percentage अगर 40 से कम है तो इस condition के अंदर हमारा आजाए F जो भी हमारा last criteria होगा उसको simply यहाँ पर हम quotation के अंदर लिख देंगे bracket close करेंगे यहाँ पर जितनी बार हमने if लिखा है उतनी बार हम bracket को close करेंगे और enter press करेंगे यहाँ पर हमारा grade निकल कर आ गया है यहाँ पर हमारे पर percentage है 91 तो उसके साब से यहाँ पर A आया है इसको हम नीचे ड्रैक कर देंगे तो बाके student के भी grade हमारे पास निकल कर आ जाएंगे